दोस्तों PF सब्जेक्ट इतना आसान नहीं है समझना। क्यों आसान नहीं है? क्योंकि इसके बारे में कोई स्टडी नहीं होती है। आप नौकरी करते हैं, आपका सैलरी में से पैसा कटता है और वो पैसा एक ऐसी जगह जमा हो रहा होता है जहाँ पे अलग से नियम कानून बने हुए हैं जो आपको कहीं पढ़ाया नहीं जाता, कहीं बताया नहीं जाता। ऐसे में कई बार आपका PF फंस जाता है और ऐसे में आप ढूंढते हैं कि क्या कोई ऐसा सोर्स है जहाँ से हमें सही जानकारी मिले। तो मैं आपको ऑफर करना चाहता हूँ अपना यूट्यूब चैनल, जहाँ पर आपको ढेरों इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोज़ मिलेंगी। आप Playlist में जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। साथ में ही वीडियोस सेक्शन के अंदर 1200 वीडियोस हैं। अभी 1200 वीडियोस काइंड ऑफ एक लाइब्रेरी हो गई। उस लाइब्रेरी में से आपको बुक अपनी ढूंढनी पड़ेगी और अपना सॉल्यूशन देखना पड़ेगा। इसका एक और सॉल्यूशन है जो मैं आपको ऑफर करता हूँ। ये ऑफर इस तरह से है कि आप मेरे से कंसल्टेशन कॉल ले सकते हैं। मैं यहाँ पे पाँच सालों में लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों का PF का काम कर चुका हूँ और अगर इस अनुभव का फ़ायदा उठाते हुए आप मुझसे समझना चाहते हैं कि आपके PF में क्या प्रॉब्लम है, PF का काम आपका क्यों नहीं हो पा रहा है, आपके PF का काम कैसे होगा, PF विड्रॉ कैसे होगा, ये सब चीज़ें जानने के लिए आप मेरे से पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। इस कॉल के अंदर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये एग्जाम्पल जिसके अंदर मैंने कैसे पर्सन का अकाउंट चेक किया है वो मैं आपको दिखाऊंगा। मैं कोई भी पर्सनल जानकारी शो नहीं कर रहा हूं, मैं बस इतना दिखाना चाहता हूं कि किस तरह से कंसल्टेशन कॉल होती है। ये सारी कॉल आप जो देख रहे हैं ये एक्चुअल कॉल है, ये 10 जनवरी की है और यहाँ पे 11 जनवरी को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये वाली कॉल। तो इसको रिकॉर्ड करने का क्या पर्पस है? इसको रिकॉर्ड करने का पर्पस ये है कि जब भी कोई पर्सन अपना कंसल्टेशन लेना चाहता है या एज ए सर्विस कोई लेना चाहता है तो उसके मन में डाउट आते हैं, अगर हम कंसल्टेशन कॉल लेंगे तो हमें कैसे बताया जाएगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने फीस पे कर दी और उसके बाद हमें बताया ना जाए, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने अपनी डिटेल दे दी अब उस पर्सन ने हमारा पैसा निकाल लिया, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो पर्सन जो है वो कुछ जानकारी ना रखता हो और हमसे पैसे ले ले, कुछ भी उल जलूल बता दे और फिर हमारे पैसे वेस्ट हो जाएंगे। तो ये सारे डाउट्स होते हैं लोगों के मन में। इसी को क्लियर करने के लिए मैं यहाँ पे आपको ये वीडियोस बना के दे रहा हूँ ताकि आप इस डाउट से क्लियर हो सकें। बहुत बार मेंबर मेरे पास बाद में आते हैं, पहले वो एक्शन ले चुके होते हैं, अब उस एक्शन को लेने के बाद मेंबर का PF अकाउंट जो है फंस जाता है। अब उस फंसे हुए को अगर लेके आओगे तो मेरे पास ऐसी कोई पावर नहीं है कि मैं उसको ठीक कर दूंगा। बस हाँ, मैं ये बता सकता हूँ कि अब इसे ठीक करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स करने पड़ेंगे। कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जो सॉल्व नहीं होती है। डिपेंड करता है कि आपकी कंपनी इनको, कंपनी आपका कॉपरेशन करे और PF ऑफिस कॉपरेशन करे। ये कंपनी और PF ऑफिस का कॉपरेशन करना बहुत मुश्किल काम होता है, क्योंकि ज़्यादातर केस में अगर कंपनी बड़ी है तो उसके पास मान लो पचास हज़ार एम्प्लॉय हैं तो वो पर्टिकुलर आपके केस में ध्यान उतना नहीं देती है। और साथ में ही PF ऑफिस से उससे भी बड़ी समस्या है समस्या ये है कि PF ऑफिस कई बार जो है ना अदर स्टेट में होता है। अदर स्टेट में होने का मतलब है कि ऑनलाइन का तो कोई मतलब ही नहीं है। आप PF ऑफिस जाइए, वहाँ जाके समझिए कि क्या काम होना है, कैसे काम होना है। तो ये एक बहुत मुश्किल काम रहता है। तो बेहतर यही है कि अगर आपको कभी भी डाउट आ रहा है PF के बारे में तो आप एक एक्सपर्ट से राय लीजिए। एक्सपर्ट से राय लेने के बाद ही आप अपना काम करेंगे तो वो आपके लिए बेहतर होगा, आपकी टेंशन कम होगी और एक एक्सपर्ट के हाथों आपका काम होगा तो उससे आपका काम 100% सही होने के 99% चांसेस हो जाते हैं। 1% चांस जो है वो किसी से भी गलती हो सकती है, लेकिन 99% होना भी एक ऑलमोस्ट 100 के बराबर ही होता है। और मैं यहाँ पे जो कंसल्टेशन देता हूँ वो 99% श्योरिटी के साथ ही देता हूँ, जहाँ पे मैं अपनी पूरी नॉलेज का इस्तेमाल करके आपको बेस्ट टू बेस्ट सॉल्यूशन देने की कोशिश करता हूँ। मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, अगर आप कन्विंस हो तो आप वन टू वन कंसल्टेशन ले सकते हैं। साथ में ही अगर आपको PF का कंसल्टेंट बनना हो तो आप कंसल्टेंट बनने के लिए ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए मेरे को पाँच साल का अनुभव है तो उस पाँच साल के अनुभव को मैं आपको यहाँ पे पूरा निचोड़ के देता हूँ कि भाई अगर आपको ज़ीरो से सीखना है तो आपको ये कोर्स लेना है। और इस कोर्स के अंदर ना केवल मैं पुराना बताऊंगा बल्कि अभी जो लेटेस्ट प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आगे भविष्य में जो प्रॉब्लम्स आ सकती हैं वो भी मैं बता सकता हूँ। क्यों बता सकता हूँ? क्योंकि जब कोई पर्सन एक ही सब्जेक्ट में स्टडी कर रहा हो इतना ज़्यादा तो उसको ना केवल पास्ट का पता रहता है बल्कि उसको फ्यूचर का भी आइडिया लगता है कि फ्यूचर में इसमें क्या बदलाव होने वाला है। तो सारी चीज़ें मैं आपको इस कोर्स के अंदर पर्सनली बताता हूँ। इसके अलावा एक और कोर्स है जिसमें हम कंपनी का काम करना सीखते हैं, pf esi consultant बनना। दोनों कोर्सेज के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप कंसल्टेशन कॉल बुक करना चाहें तो आपको व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप नंबर पे आप कंसल्टेशन कॉल बुक कर सकते हैं। बुक करने का सिंपल सा तरीका है, आप व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिए कि हमें कंसल्टेशन कॉल लेनी है, उसके बाद आप फीस पे कीजिए। फिर आपको जैसे ही मैं अवेलेबल हूँ, 99% केसेस में आपको जो है विद इन फाइव टू टेन मिनट आपको जो है रिस्पॉन्स मिल जाएगा और रिस्पॉन्स मिलके मैं आपसे कनेक्ट कर लूँगा जूम मीटिंग पे। और जूम मीटिंग पे डिटेल्स चेक करनी है मुझे, मेरे को ना तो uan चाहिए ना पासवर्ड चाहिए। मैं आपकी सिर्फ स्क्रीन पे देखूंगा कि आपने कहाँ सर्विस की है, अभी उसका PF कहाँ है, कितना है, क्या एरर आ रहा है, रिजेक्शन आ रहा है, किस लिए आ रहा है और उसका सोल्यूशन क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आपको देख के बता देता हूँ। तो आशा करूँगा ये सारी चीज़ें आप समझे होंगे। अगर आप समझे हो, अगर आप एग्री करे हो तो आप कंसल्टेशन ले सकते हैं या फिर कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।